नमस्कार दोस्तों, मैं सहली अगरवाल अपने किचिन में आपका स्वाबत करती हूँ आज मैं आपको इम्मुनिटी बूस्ट करने वाला ग्रिंग बताने वाली हूँ जो मौसमी बिमारियों से आपको दूर रखेगा आईए इसके लिए मैं आपको क्या-क्या सामगरी चाहिए बता देती हूँ सरप्रसम हमें इसके लिए गिलोय की डंडियां चाहिए होँगी गिलोय जो दो बलस्त के बरावर है उसको मैंने बारीक काट लिया अद्रक का टुकड़ा इतना बड़ा आधा नीबू मैं छिलके के साथ बीज अटा कर लेंगे बीज तक्रीवन बीज तुलसी के पत्ते होंगे तक्रीवन आठ दस काली मिर्च चौथाई चमच हल्दी ठोड़ा सा दालचीनी चार लौग मेरे पास आवले का रस प्रजर्व किया हुआ रखा है मैं वो डाल रही हूँ अगर आप आवला कर रस डाले तो आप केवन आवले कर रस डाले तो आप नीबू स्किप कर दें अगर आप नीबू डालते हैं तो आप आवला नहीं डाले आई इसको हम पीसेंगे मिक्सर में इसको हम आदा गलास पानी के साथ पीसेंगे मैं पहले से ही एक पेस्ट तयार करके रखा है वो यह है इस पीसे हुए पेस्ट को मैं इस दो गलास पानी जो उबल रहा है भगोनी में उसमें डालते हूँ यह सारा ड्रिंग चार या पांच लोगों के लिए पर्याक्त होगा आईए इसको हम उबालते हैं इस सारे ड्रिंग को हमें आधा होने तक उबालना है अगर आप आधा नहीं कर पाते हैं तो आप कम से कम साथ-ाथ मिनिट इसको उबाले आईए मैं अधिकतर यह ड्रिंग अपने घर में बना कर रखती हूँ यह इस ड्रिंग को हम इसको आपको च्छान के दिखाते हैं यह किस तरह इसका सेवन किया जाएगा इसको आप च्छान ले च्छानने के पश्चात यह ड्रिंग ऐसा लगेगा अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा ना लगे तो आप इसमें थोड़ा नीगू का रस और थोड़ा सायंदा नमक और मिला सकते हैं एक व्यक्ति के लिए इतना रिंग परयार्द होगा बच्चों को इससे थोड़ा कम दे अग्यू अग्यू